नमस्कार दोस्तों, उम्मीद करता हूं आप सब बहुत अच्छे होंगे। वेल, कुछ सेशंस होते हैं इंपॉर्टेंट, लेकिन मैं इस सेशन को बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट बोलने वाला हूं। There is a reason to it. चाहे आप AFCAT Exam की तैयारी कर रहे हैं, चाहे CDS, चाहे CAPF, CGL या फिर किसी भी स्टेट PCS या फिर IAS exam, you may find a question from this topic and trust me, अगले 5 से 7 मिनट में हम लोग इसको प्रॉपर तरीके से कवर करेंगे। ना सिर्फ ये सेशन आपको कुछ सिखाएगा बल्कि आपके रिवीजन में एक बहुत अहम भूमिका भी अदा करेगा। I just want to tell you one thing कि कोई भी दिन है, कोई भी दिवस है, कई बार उसके साथ कोई बहुत बड़ी पर्सनालिटी जुड़ जाती है, उसकी वजह से उसकी जो एक सिग्निफिकेंस है वो बहुत ज्यादा बढ़ जाती है और इसीलिए उनके ऊपर कई बार आपके क्वेश्चंस आते हैं। तो हम लोग बहुत सारे इंपॉर्टेंट जो दिवस हैं, ऐसे दिन हैं, उनको इस सेशन में डिस्कस करेंगे जो इंडिया लेवल पे बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। क्या उसका महत्व है तो आप खुद ब खुद समझ ही जाएंगे। Trust me, this is the kind of the session which you have to watch till the end. चलिए, without further ado, let me start that particular session. But हाँ, अगर सेशन अच्छा लगे, make sure you let me know in the comment section and do like and share the session as well. I would like to start with 9th of January. 9 जनवरी से हम लोग स्टार्ट करते हैं, जिसको प्रवासी भारतीय दिवस के रूप में हम लोग हर साल मनाते हैं। You know that. 10 जनवरी को हम लोग विश्व हिंदी दिवस के रूप में मनाते हैं। याद रखिएगा, राष्ट्रीय हिंदी दिवस नहीं बल्कि विश्व हिंदी दिवस। 12 जनवरी जिसको नेशनल यूथ डे के रूप में मनाया जाता है, राष्ट्रीय युवा दिवस। इंडियन आर्मी डे 15 जनवरी। उसके बाद 1 फरवरी को होता है जो कोस्ट गार्ड डे है, बेसिकली उनका रेजिंग डे, उसको मनाया जाता है। 24 जनवरी को हर साल नेशनल गर्ल चाइल्ड डे हम लोग इंडिया में सेलिब्रेट करते हैं। 25 जनवरी we have the national voter day. 2 फरवरी को वर्ल्ड वेटलैंड्स डे के रूप में मनाया जाता है और वहीं 4 फरवरी को हम लोग वर्ल्ड कैंसर डे मनाते हैं, ऑब्जर्व करते हैं ताकि कैंसर के ऊपर थोड़ी अवेयरनेस फैलाई जा सके। अब हम बात करते हैं 13 फरवरी की। 13 फेब को, जो कि सरोजिनी नायडू जी का जन्मदिन है, हम लोग नेशनल विमेंस डे मनाते हैं। I am sure ये कई लोगों को शायद नहीं पता था। 28 फरवरी के दिन नेशनल साइंस डे मनाया जाता है, क्योंकि सर सीवी रमन को इसी दिन जो डिस्कवरी थी उनके रमन इफेक्ट की, उसके सिग्निफिकेंस में हम लोग ये मनाते हैं। 3 मार्च को we have world wild life day. 8 मार्च को अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस यानी कि international women's day, very important. 21 मार्च को हम लोग इंटरनेशनल डे ऑफ फॉरेस्ट मनाते हैं। तो इसमें फर्क समझे, वाइल्ड लाइफ डे अलग है, फॉरेस्ट डे अलग है। 22 मार्च को वर्ल्ड वाटर डे मनाया जाता है। उसी प्रकार से 7 अप्रैल को WHO world health day मनाता है, वेरी इंपॉर्टेंट these days. 22 अप्रैल को हमारा होता है अर्थ डे।
पांच मई को हम लोग ऑब्जर्व करते हैं वर्ल्ड हैंड हाइजीन डे। अगर कोविड ना आया होता हो सकता है मैं इसको स्किप करता, बट ट्रस्ट मी आज की डेट में हैंड हाइजीन बहुत इंपॉर्टेंट हो गई है, इसलिए मैंने इसको भी इंक्लूड किया है। मूविंग अहेड हम लोग बात करते हैं इक्कीस में anti terrorism day. Shri Rajiv Gandhi ji की इस दिन हत्या हुई थी, तो इसलिए एंटी टेररिज्म डे हम लोग इस दिन को मनाते हैं। बाईस मई के दिन हम लोग बायोडाइवर्सिटी डे मनाते हैं। इकतीस मई को world no tobacco day, tobacco के खिलाफ जो मुहिम है उसको तेज किया जाता है। World environment day on fifth of June, very important again. आठ जून को हम लोग वर्ल्ड ओशियंस डे मनाते हैं। इक्कीस जून तो आई थिंक सबको पता होगा इंटरनेशनल डे ऑफ योगा के रूप में मनाया जाता है। एक जुलाई को नेशनल डॉक्टर्स डे, बहुत इंपॉर्टेंट दिन। छब्बीस जुलाई को हम लोग कारगिल विजय दिवस मनाते हैं। अब याद रखिएगा, मैं दिसंबर में भी एक बताऊंगा आपको इंपॉर्टेंट डे, लेकिन अभी इसको याद रखेंगे ये क्या है, कारगिल विजय दिवस। उनतीस अगस्त जो कि major Dhyanchand hockey wizard of India का बर्थडे है, उस दिन हम लोग नेशनल स्पोर्ट्स डे के रूप में मनाते हैं। Very very important. Moving ahead हम लोग बात करेंगे अब fifth of September teachers day. I think सबको पता है, मुझे काफी विशेष आती हैं वैसे भी। फोर्टीन सितंबर को हिंदी दिवस जो है, अब आप एक चीज समझे, विश्व हिंदी दिवस और राष्ट्रीय हिंदी दिवस में अंतर है। तो ये राष्ट्रीय हिंदी दिवस है और ज्ञान में हमने क्या देखा था, विश्व हिंदी दिवस के रूप में मनाया जा रहा था। तो ये बहुत छोटी छोटी चीजें हैं, दस जनवरी को इससे कंफ्यूज मत करिएगा प्लीज। पंद्रह सितंबर को एम विश्वेश्वरैया जी के बर्थडे वाले दिन हम लोग इंडिया में इंजीनियर्स डे मनाते हैं। सोलह सितंबर मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल के याद रखने के रूप में वर्ल्ड ओजोन डे मनाया जाता है। आठ अक्टूबर को हम लोग इंडियन एयरफोर्स डे मनाते हैं। इकतीस अक्टूबर को राष्ट्रीय एकता दिवस यानी कि नेशनल यूनिटी डे के रूप में मनाया जाता है। सरदार वल्लभ भाई पटेल को हम लोग याद करते हैं। ग्यारह नवंबर मौलाना अबुल कलाम आजाद की बर्थ एनिवर्सरी के दिन हम लोग नेशनल एजुकेशन डे मनाते हैं। चौदह नवंबर Pandit Nehru children's day. National constitution day छब्बीस नवंबर, बिकॉज नाइनटीन फोर्टी नाइन में इसी दिन हमारा जो संविधान है उसको कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली ने अडॉप्ट किया था, यू ऑल नो दैट. एक दिसंबर को वर्ल्ड एड्स डे, जो कि एड्स के बारे में अवेयरनेस फैलाता है। चार दिसंबर इज इंडियन नेवी डे। सात दिसंबर arm force flag day, very important day. Tenth दिसंबर को होता है ह्यूमन राइट्स डे। विजय दिवस, जो कि आपको पता है हम लोग बांग्लादेश लिबरेशन वॉर को जब हम जीतते हैं उसको याद करते हैं हम लोग सोलह दिसंबर को विजय दिवस मना के। तो याद रखेंगे कारगिल विजय दिवस अलग है और ये अलग है। नेशनल मैथमेटिक्स डे हम रामानुजन की याद रखते हैं बाईस दिसंबर के दिन नेशनल मैथमेटिक्स डे। और फाइनली चौबीस दिसंबर को जागो ग्राहक जागो नेशनल कंज्यूमर्स डे के रूप में मनाया जाता है। अब मैंने बहुत सारे डे यहां पे डिस्कस किए, आई एम श्योर आपने नोट जरूर कर लिए होंगे अगर आपने कुछ नया सीखा है।
Now I would like to tell you कुछ एनवायरमेंट रिलेटेड डे जो बहुत इंपॉर्टेंट और कई बार पूछे जाते हैं, जैसे वर्ल्ड वेटलैंड डे कई बार क्वेश्चन आता है। अब बच्चे कंफ्यूज हो जाते हैं इसमें, एंड ये मैं खुद जानता हूं। जैसे वर्ल्ड एनवायरमेंट डे है 5 जून और फॉरेस्ट डे 21 मार्च को है, तो कई बार कंफ्यूज हो जाते हैं। अर्थ डे 22 अप्रैल है, बायोडाइवर्सिटी डे 22 मई है, तो आपको इसमें कंफ्यूज नहीं होना। मैं इसलिए एक साथ यहां पे लिख के आपको दिखा रहा हूं, प्लीज इसको देख लें। ये कुछ एनवायरमेंट रिलेटेड डेज हैं, these are very very important. अब यहां पर एक बहुत शानदार तरीके से इसको हम रिवाइज करेंगे, इसको बहुत ध्यान से देखेगा। कुछ देर के लिए मैं स्क्रीन से चला जाता हूं। अब ध्यान दें, यहां पे इस हाईलाइटर को बहुत ध्यान से देखिएगा। यहां पे इंडियन आर्मी डे को मैंने हाईलाइट किया, उसके साथ साथ आप यहां पर इंडियन नेवी डे देख लो 4 दिसंबर, और आप इंडियन एयरफोर्स डे देख लीजिए 8 अक्टूबर। तो आपने क्या किया, तीनों को एक तरह से पेयरिंग कर ली। तो हम लोग क्या करते हैं, it's better to use a particular pen, यहाँ पे वो हमें काफी ज्यादा हेल्प कर देगा। ये देख सकते हैं, यहाँ पे मैंने स्टार लगाया, यहाँ पे मैंने स्टार लगा दिया और यहाँ पे मैंने स्टार लगा दिया, सॉर्टेड। उसी प्रकार से आपने क्या देखा, विश्व हिंदी दिवस 10 जनवरी को है, और उसी प्रकार से हमने देखा सितंबर में जाके राष्ट्रीय हिंदी दिवस हम लोग मना रहे हैं, तो उसमें आपको कंफ्यूजन नहीं होनी चाहिए 14 सितंबर। उसी प्रकार से एनवायरमेंट रिलेटेड डे है। अब 13 फरवरी को हम लोग नेशनल वुमेन्स डे मना रहे हैं, 8 मार्च को हम लोग इंटरनेशनल वुमेन्स डे मना रहे हैं, ये हमें पता होना चाहिए। तो आई रियली होप कि आपको इनमें काफी क्लैरिटी मिली होगी। एक छोटा सा होमवर्क है आपके लिए, हम लोग नेशनल टेक्नोलॉजी डे कब और क्यों मनाते हैं ये आप कमेंट करके आई थिंक बता सकते हैं। दूसरा ये कि आपको ये जरूर कमेंट करके बताना है कि ये सेशन कितना यूजफुल लगा। इस फोटो को स्क्रीनशॉट ले लोगे तो आपका काफी भला हो जाएगा, इतना मैं आपको गारंटी दे सकता हूं। एंड देखिए, that's me Akash Randev, in case you don't know me, and I keep on bringing these amazing sessions for you. तो मुझे फॉलो जरूर करें अनअकैडमी के प्लेटफॉर्म पे, and trust me these are very very useful sessions. मैं आपको बताना चाहूंगा, in case anybody wants to take the plus subscription तो UDM10 कोड का इस्तेमाल करें। In case you want to take the new subscription और आप रिन्यू भी करना चाहते हैं तो इस कोड को यूज करके you can get a discount of 10%। On top of it आप हमारा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर सकते हैं डिफेंस मेंटर्स के नाम से, और इस चैनल को आप मैक्सिमम लाइक और शेयर जरूर करें so that I am motivated to bring more sessions like that for you. और कमेंट करके ये भी बताइएगा ये सेशन कैसा लगा और क्या इस तरह के और सेशंस आपको चाहिए, so I can surely be bringing them for you. I really hope you have a great day. ये सेशन आपको बहुत मजेदार लगा होगा, I am very much sure of it, and I will always strive to bring better and better content for you. So that's Akash Randev signing off. Have a great day. Jai Hind, Jai Bharat.